Dear students, welcome back to Meridian Overseas. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ, जो कि एक्चुअली पहले मैं आपको वो क्वेश्चन पूछूंगी। अगर आपका ऑफर लेटर आ जाता है उसके बाद आपको क्या करना चाहिए और अभी क्या सही टाइम है वो प्रोसेस आगे प्रोसीड करने का? यस yes, बिल्कुल। अगर आपका ऑफर लेटर आ गया है तो आप आगे आपको आई ट्वेंटी का प्रोसेस शुरू कर देना चाहिए। It is the high time right now. अगर अभी आपने नहीं किया तो आप वीज़ा के लिए डिले हो जाएंगे। आपने सुना होगा पहले भी पिछले कुछ इनटेक्स में वीज़ा स्लॉट्स की बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन हाँ, वो हर बच्चे को नहीं आती थी, वो उन स्टूडेंट्स को आती थी जो स्पेसिफिकली अपना प्रोसेस डिले कर देते थे या जिनका किसी कारण से डिले हो जाता था। तो अगर आपके पास आज की डेट में ऑफर लेटर आ गया है, आपको अपना आई ट्वेंटी का प्रोसेस शुरू कर देना चाहिए। देखिए, अगर किसी यूनिवर्सिटी में डिपॉजिट मांग रहे हैं, आपको अपना डिपॉजिट पे कर देना चाहिए, या अगर किसी यूनिवर्सिटी में आपसे फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं, आपको वो सबमिट कर देनी चाहिए ताकि आपका I twenty document right time पे इशू हो जाए। अब अगर आपके आई ट्वेंटी आ गई है तो इसके बाद आपको क्या करना है, डी एस वन सिक्सटी भरिए, सी जी आई पे अकाउंट बनाइए, सर्विस फी भरिए, सी जी आई की फीस भरिए और अपना स्लॉट बुक कीजिए। देखिए, स्लॉट बुक करना, I understand कि आज आप फीस पे करोगे और एकदम स्लॉट मिल जाए, ऐसा नहीं है। आपको ट्रैकिंग करती रहनी पड़ेगी उसकी। आपको दिन में रात में अलग अलग ड्यूरेशन होते हैं। हाँ, बट ज़्यादा बार भी आप लॉगिन मत करिएगा सी जी आई अकाउंट को, वरना फ्रीज होने के चांसेस होते हैं। लेकिन आपको उसे ट्रैक करते रहना है बार बार ताकि आप अपना स्लॉट टाइमली बुक कर सके। तो सबसे मेन क्या है, अगर ऑफर लेटर आ गया है तो let's proceed for I twenty by paying the deposit और बाय सबमिटिंग द फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद अगर आपका आई ट्वेंटी आपको रिसीव हो गया है तो आप अपना वीज़ा प्रोसेस शुरू कर दीजिए ताकि आपका टाइमली स्लॉट बुक हो सके और आप अपने इनटेक में जा सकें। अब जैसे कि हम सबको पता है कि अभी भी कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो फॉल 2023 के लिए एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रही हैं, तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स हमें application02@meridean.org पे फॉरवर्ड कर दीजिए, या फिर अगर आप फेस टू फेस मिलकर डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमारी किसी भी ब्रांच पे विजिट कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन काउंसलिंग लेने के लिए आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। तो I hope जो आज मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है आपके लिए काफ़ी यूजफुल रही होगी। ऐसी और यूजफुल वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।